हमारे दर्मिया मौझूद इस्टेश पर जल्वा व्रोस सीनियर टिप्पी कन्वीनियर नस्रीन जलील बाजी गॉक्कर मौम्मद वारुख सत्तार भाई सैयद मुस्दुपा कमाल भाई कन्वीनियर गॉक्कर खालिज मक्मूल सिटी की भाई पर्चमों को बदाओं में लेरा पीरे हैं मजलूम के साथ है हम जबरों सुम के धुश्मन है हर बेबस की आवाज है हम जज़ पूंगी अपने हुपे वतन बाती उसके बात जिन्दावाद, जिन्दावाद, जिन्दावाद Thank you in Pakistan, जिन्दावाद Thank you in Pakistan, जिन्दावाद हम सब का मंजिल पे नजरों को रखना तम इनसाफ का है भरना शक जहती मन्शूर अपना ये जुनून है हम सब का मंजिल पे नजरों को रखना बदलेंगे तस्वीर वतन मंजिल अपनी मुराद जिंदा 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 जिंद आज भी अगल परस्थे हम, कल भी हक परस्थे हम, जुदा नहीं हम, अलग नहीं पश्बूत तनावर्द नक्त हम आज भी अदल परस्थे हम, कल भी हक परस्थे हम, जुदा नहीं हम, अलग नहीं पश्बूत, तनावर्द नक्त हम बात शे नहीं खबराते, नसले रहें आबाद शिंदार, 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 शिंदा व्हार पिर खाना हन मांजु है मेरी गुजारिश मुसलिम इन आटने ने मेरी आटने जनों आटने मांजिल मेरी गार मेरी को एम ईनों मेरी डिनल पिले लोगे doc me आओजु बिल्लाइ मिना शहीत्वाइब राप्ता कमिटी और पाक मसलिव एलाइज देवान का सदर सेक्टरी और आज इस पाकिस्तान की तमाम जबान बोलने हो लाने आज उनको इस कोम ने पुरा पाकिस्तान में बस देवान तमाम जबानों ने और दिखा दिया कि ये एक ओम पाकिस्तान में बस देवान तमाम जबान पठान बंगाली सिंदी कच्ची मियवाली सरी की सब ने आज ये गिराउन भर के बता दिया किया जो बंधरा साल तुमने हुकमत किया है ये आज उनकी जबाम दे चुका है कि आज़ा इन्दा इन्शाल्बा आएगा तो इमको इम पाकिस्तान आएगा और उजोद पे आके इंशालला कराची की तमाम जो मसला है और कराची का जो इशू है और पूरी सिंद का जो मसला है ये कराची को खंडर बना के रख दिया कराची आवाम को मसला बना के रख दिया यहां कराची में टेक्स पेक करने वाला सबसे जढ़ा कराची है आज उन gemeी की बच्चो को नो क्री नहीं मिलता है हम उन बीविभेड करूँगा अगरो कराची का बच्चा है तो उसका नो क्रेवी कराची उलंगों मिलना चाहिए अज़िए को नहीं मिलना चाहिए मैं बता देने चाहता हूँ इंशाल्ला ये कुए मपाकिस्तान और पाक मस्लिव हेलांच इंशाल्ला और दीगर कौ्म सम मिलके इंशाल्ला उमेद करता हूँ इंशाल्ला जो 28 ये थे सफबरूर इलिक्षन होंगे इन्शाला बर्बोर कामियाब होंगे ये आवो हमने अज बता दिया क्या महबबत करने और सियासत करने वाला कौन है ये आप देखो ये जलजला और ये तूफ़ा क्या कहता है और इनकी जबाब देन वाला को मिल गया है कि आज की बात अगर कि रवाला है और जिनको बोड में काभी आप करेंगे इन्शाला इस पूरी पाकिस्तान का करवाची का अवाम का जो इश्व है मसला है मुझे बता है मेरी भाईो यहा यहा नोकरी नहीं यह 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 पानी नहीं यह इदा इदार बिजली नहीं है, इदार गेस नहीं है, हमारी बच्चों को नोकरी नहीं है केुँ है ये कब तक 15 साल तक आपना अपना बणनो ऋलच जा इर्दा दिये बटम हो जाएगा इंशाओंलह अम मेरेट में फेसला होगा, जो मेरेट में फेसला होगा, वह आभा हम का फैसला ह होगा और इंशालला ओमीन डिड़ कामीब होंगे तो मैं आपसे बुदारी शेही है किया M.Q.M. पाकिस्तान को सब साथ देंगे ना और 8 February को M.Q.M. पाकिस्तान को अबोड़ देके जीता हैंगे ना कामीब करेंगे ना तो आपसे मेरी यह उमीद पार्टी ने इस कराची के लिए इस कराची का हालाद बिकार दिया और टेक्स पे करने वाला हम लोगे हम भी हम भी बंगाली से हम भी खोता की कसम छे कुरोर रुपयत साल अनग टेक्स देता हूँ तो खा जाता है और टेक्स तो खा जाता है क्या हो रहा है यह अवाम तुमारी हिसाब लेंगे और मस्तवा कमाल जब कराची मेर थे तो तीन सो आरोब रुपया से पूरी कराची को बना दिया और बाइस आरोब रुपया बाइस हजार आरोब रुपया तो अगर आब पुरा सि इनको भी बोल्ट उजर मार दो दुबारा बन सकता है तो ये ये काह का बदमाशी ये भाई आप हिसाब लेने आएंगे इंशालला एम कुएं पाकिस्तान और इंशालला लेके दिखाएंगे तो मैं आप सबसे उमेद रखता हूं इंशालला आठ फेबरुआरी को अगर इलिक इनको पाकिस्तान को दो गें उनको कमी आप करोगे अल्हाफिस पाकिस्तान पाकिस्तान आप को इस देवान आप काईद आजम के मजार के सामने, काईद आजम के बेटे कौमी तरहना पढ़ेंगे तो मेरी आप तमाम लोगों से गुजारिश कि कौमी तरहना के अतराम में अपनी नशितों से खड़े हो जाएं ताकि कौमी तरहना पढ़ा जा सके आज का माजमा मेग जान, आजे पां। मैग जिएा की शाइबा आज से जा मी अगा नगा मेग जाएबा भुन्हान जारी जारी प्रिमाजी शाने आजाने इस्टर्पा, साले जुदाई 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 अब नया तराना उसी के साथ मैं अपने हग परस नया तराना का उज्रा किया जा रहा है और उसी तराने के साथ-साथ हम अपने हग परस उमीदवारान को स्टेज पर बुलाने जा रहे हैं साथियों, MQM पाकिस्तान के कारकुनान और अवाम आपके सामने हम आज MQM के उमीदवारान के नामों का एलान कर रहे हैं जो सिर्फ उमीदवार नहीं है आज का जलसा बता रहा है कि जिस जिस हलके के MQM के पतंग के उमीदवार आपके सामने आ रहे हैं वो उमीदवार नहीं हैं वो M.P.A. मुंतखिब कर दिये आज के जलसे ने वो M.N.A. मुंतखिब कर दिये उन जलूसों ने जो इस जलसागाह से बाहर हैं जो गुरुमंदर नहीं जो लेकदवाद नहीं जो अभी तक चारह फैसल लाइन देरिया हर जगा बिखरे हुए हैं इस तकबाल कीजिए आपके सामने M.K.M. पाकिस्तान के तमाम उम्मीदवारान यहने मुंतखिब अरकान सुबाई एसम्बली और कौमी और कौमी एसम्बली P.A.C. 87 किरन मसूद भाजी P.A.C. 87 किरन मसूद भाजी P.A.C. 89 हमीदु जपर भाई P.A.C. 92 अरसलान अहमत P.A.C. 93 यासिर उत्दीन P.A.C. 94 नजम मिर्जा भाई P.A.C. 95 शम्शाथ खान दनोली भाई P.A.C. 96 शप्पीर कैम खानी भाई P.A.C. 97 शोकरत अली भाई P.A.C. 98 अरसलान पर्वेज भाई P.A.C. 99 परान अंसारी भाई P.A.C. एंड्रेड परान अंसारी भाई P.A.C. 101 बोही जनवर भाई P.A.C. 102 हमीर सित्धी की भाई P.A.C. 103 पैसल नफीक भाई P.A.C. 104 मौहमत दानियाल भाई 108 मुहमद दिलावर भाई 110 लोग सिखार काहम खानी भाई 110 शारिक नसीम भाई P.S. 111 पयाद अलग भाई 112 मुहमद अक्रम भाई P.S. 113 फहीम अहमद भाई P.S. 114 पयाद काहम खानी भाई P.S. 115 अहमद बिलाल भाई 116 मुहमद राहिल भाई 117 शेक अब्दुल्ह बाई 118 नसीर एमद बाई 119 अली खुर्शिदी बाई 120 मजाहिर एमद बाई 111 सेद अजाद अलहाग बाई 122 रहान अक्रम बाई 123 अब्दुल्वसीम बाई 124 अब्दुल्वसीद बाई 125 आदिलसकरी बाई 126 इस्तिकार अलम बाई 123 मौम्मद माज महभू बाई 128 ताम एमद बाई 130 माज मुकद्दम बाई और पियस 130 चमाल एमद बाई यह आपके सुभाई हल्के के अमिदवार है और अब मैं बलाने लगा हूँ कौमी असेमली के अमिदवार तालियों की कुझ में तालियों की कुझ में तालियों की कुझ में सिक्भाल करें अपने सुभाई असेमली के अमिदवार हो का आपको अमिस्टर लिगमिद्वारों से मेरे गुजारिश एने 299, डॉक्टर फॉजिया हमीद भाजी 282, हासिया इसाग भाजी 283, जावेद अनीब भाई 284, मुहिन आमिर पिर्जादा भाई 285, इकबाल मैसूद भाई 286, हसान साबिर भाई 287, अब्दुल रहूफ सिद्धिकी भाई 286, साथियों, तालियों की गूज में इस्तक्बाल करो तकि पुटा चले, तुमने जीते हुए हक्पर सुमिद्वारों का कैसे इस्तक्बाल करते हो तालियों की गूज में 288, साथिक इसकार भाई 240, अशद वोरा भाई 241, शुटर पारुख सत्तार भाई 242, साहिएद मुस्तभा कमाय भाई 242, अभायो समान भाई साहिए के कुछ में 224, पारुख सत्तार भाई 245, साहिएद अफिदूतिन भाई 246, साहिएद अमिनुल हाग भाई 247, खौजा इजारो रसन भाई 248, कन्वीनियर, डॉक्टर खालेद मक्भूल सित्थी की भाई, तालियो के कौज में 249, एमा सलीम सित्थी की भाई 250, फरार, चिश्टी भाई तालियो के कौज में इत्तपाल करें यह आपके कौमिस अवरीकों मित्वाई आपके जीते हुए उमिद्वार, आपके साम में है जंडू को पर्चमो में फिदा में बलंद करें तराना बजा दिया जाए मेरी बुदारे के लिए परचमों को फिदा में बलंद रखो को उमिद्वारों ने की जीत का अलान कर दिया है मुआ पाकिस्तान को मिला कर चलना है ये रंगो नसल और आव मोजबा का फर्क मिटाना है मोज से हाथ अदमों से अदम को मिला कर चलना है ये रंगो नसल और आव मोजबा का फर्क मिटाना है जो पैसला करके निकले हैं उस पर समझोता ना होगा सर कट जाए तो कट जाए इमा का साथा ना होगा ये एक फक्त तन्सीम नहीं एक नाजम है अलीशान ये हैं MQF Pakistan हम हैं MQF Pakistan तुम हो MQF Pakistan जब है MQF Pakistan पुझाने है जाहत का दीप जलाना है जो दीवार ये दासुम की उसे मिलकर हमें गिराना है जो कर्ज है हम पे मिट्टी का हमको वो कर्ज चुकाना है इस मुलकी खिदमत करनी है हम अपना फर्ज निभाना है जो फैसला करके निकले है उस पर समझोता ना होगा सर कट जाए तो कट जाए इमा का साथा ना होगा ये एक फक्द तन्जीम नहीं एक वाजम है अलीशान ये हैं अप्यू हैं पाकिस्ता अप्यू हैं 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 अप्यू चले मक्तल की जानेब और चाती खोल दी हमने बढ़ाने पर पतंग आए तो चर्खी खोल दी हमने पड़ा रहने दो हमें अपने बोरिये पर हम फकीरों को फटी रह जाएंगी जो आखे जो मुठी खोल दी हमने इनी अशार के साथ मेरी गुदारिश सीनियर डिप्टी कन्वीनियर मुट्धा कौमी मुव्मिंट पाकिस्तान जनाब नसरीन जलील भाजी से कि वह आए और इदारे ख्याल फरमाएं मुझा जलील भाजएंगी की वह चाहत को अदी बाने कि लासों की भूस मिलकर हमाने कि राना है गुर्द पे मितिका हम को एज़ चुरा है इसको को चुछा है अज़ो कराची स्टेज पर मौजूद खालिद भाई खालिद मखबूल सिद्दीगी भाई कनवीनर MQM पाकिस्तान मेरे अराकीन राप्ता कमेटी अजीज तहरी की साथियों काबल इहतराम माओ बेहनों बुज़र्गों आप सब को अस्सलामों आलेकूम मेरे खुदा मुझे तो अंदाजा ही नहीं था कि आप लोग इस तादाद में आज यहां पर होंगे बहुत बहुत आपको आने की यहां पर मुबारक बाद और जिन लोगों ने इसका बंदो बस करवाया आपको यहां तक पहुँचवाया उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया मेरे तो वहम औ गुमान में भी नहीं था कि इतनी बड़ी तादाद में आप शिर्कत करेंगे और हद निगाह तक यह जम्म गफीर यह इनसानों का ठाटे मारताव समंदर इस बात की खमाजी कर रहा है कि आप कल भी हमारे साथ थे आज भी हमारे साथ है और इन्शालला आएंदा भी हमारे साथ होंगे और आठ फरवरी को पतंग पर आप सब महर लगाएंगे और इसके इलावा जो आज यहां पर नहीं मौजूद हैं वो सारे लोग भी मतहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान को आपने जिता दिया एक तहरीक जो महाजरों को हकूद दिलाने के लिए शुरू की गई यह चंद नौजवानों पर मुश्दमिल थी आज यह तहरीक मतहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की शकल में तमाम कौमियतों को साथ लेकर चल रही है 98 फीसद गरीब और मतवस्द तबके के अवाम के हकूद की खातिर मुतहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान ने अपने नुमाइंदों को इस इलेक्शन के लिए शुरू की मुझे खुश है कि आज इस जलसे में पश्टून भी है सिंदे भी है पंजल मगर लोग साथ आते गए कारवां बनता गया M.K.M. पाकिस्तान आपकी नुमाइंदा जमाद है M.K.M. पाकिस्तान गरीब और मतवस्द तबके की नुमाइंदा जमाद है M.K.M. कराची वालो आपको याद है हमने 20 लाक जानों की गुर्बानी दे कर ये मुल्क हासिल किया ये खुन राएगा नहीं जाएगा इसको बनाना है हमने इस मुल्क को अपने खुन से से चाहे सवूबतें बर्दाश की है मुल्क को याद है या नहीं याद है कि हमने जब से पाकिस्तान बना हम गुर्बानियां देते चले आए हैं 1951 में आपके पहले महाजर वजीर आजम खान ल्याकत अली खान को शहीद किया गया अयूब खान ने कराची से दारूल खिलाफ़ इस्लामाबाद शिफ्ट कर दिया हजारों महाजर खानदान जो के मुलाजमत कर रहे थे सरकारी मुलाजमत कर रहे थे उनके खानदानों को भुगतना पड़ा डिवाइड़ फैमिलीज हुई कराची की एहमियत को कम किया गया इसके साथ साथ ऐयूब खान ने महाजर सरकारी अफसरान को जबरी फारिख किया यहिया खान ने 303 महाजर अफसर निकाल दिये यह वो अफसरान थे जिन्होंने पाकिस्तान को अपने पाउं पर खड़ा किया था मत भूले के हम उनकी ओलादे हैं जिन्होंने पाकिस्तान बनाया था और पाकिस्तान को बहतर मन्जिल की तरफ ले कर जाएंगे पाकिस्तान को यहया खान के दोर में दो लख्त किया गया उस वक्त आपने हिज्ड़त की दो मरतबा हिज्ड़त हुई हिंदुस्तान से इस पाकिस्तान और फिर बंगला देश से पाकिस्तान आपका सब कुछ लुटा मगर आपने हिम्मत नहारी फिर भुटो ने एक हजार से ज़ादा महाजर अफसरान सर्विस से फारिख कर दिये नैशनलाइजेशन की गई वो बाइस खानदान जिनके असासों को कौमे आया गया था उनमें ज़ादातर महाजर खानदान थे तालीम और इंडस्ट्री के पहिये को ब्रेक लगा दी भुटो साब ने नए और पुरानी सिंदी की इखतरा सामने आई जिसने हमारे दरमयान सिंदी और महाजरों के दरमयान खिलीच पैदा की कोटा सिस्टम नाफिस किया गया अर्दू के निफास को खत्म करने की कोशिश की गई आपको याद होगा कि रईस अमरोवी का किता था अर्दू का जनाज़ा है जरा धूम से निकले अर्दू का जनाज़ा है जरा धूम से निकले आप मत भूल ये साथियो के पाकिस्तान में कोई ऐसा सूभा नहीं जहांपे शहरी और दही तक्सीम है मकर सिर्ण एक ऐसा सूभा है जहांपर ये तक्सीम मौझूद है और शहरी सिंध को हर दौर निए कुमत में जलम जबर का निशाना बनाया गया चाहे सोराब कोट का वाकिया हो चाहे हैदराबाद मैसकर हो पका किला हो अलीगड कस्वा हो हमारे बच्चों को एक सरजुडिशली किल किया गया मावराय अदालत खत्म किया गया या जबरी गुम्शद्गी के वाकिया आज भी हमारे सो से जादा साथी लापता है आज भी साथियो आज भी हमारी माओं की नजरे दर्वाजों पर लगी है आज भी बच्चों को अपने अबू का इंतजार है खुदारा मिसिंग परसंस को बाज़ाब करे मेरी दर्खवास थै मुदबाना दर्खवास थै खुदारा हमारे लापता साथियों को बाज़ाब करवाईए आज हमारे मुल्क पर एक स्तहसाली टोले और उनकी ओलादें काबिस है रोटी, कपड़ा और मकान जैसे नारे लगते रहे मगर ये स्तहसाली टोला अवाम के लिए नहीं अपने मफ़ाद के लिए क्रश्ने डालेंगे किस कस्वपुरसी में किस सड़के नहीं है, पानी नहीं है, बिजली नहीं है, गैस नहीं है, स्वोज का नजाम नहीं है हस्पिताल नहीं है स्कूल नहीं है 60 फीसद बच्चे सिन्ध के सकूल नहीं जाते 5 से 16 बरस तक के बच्चे घजार नहीं है लोगों के लिए मेरे साथियो हमने पाकिस्तान बनाया था हमें पाकिस्तान को आगे लेकर चलना है हमें पाकिस्तान को डिवेलप्ट नेशन्स में लाना है उसके लिए जरूरी है कि तबदीली आए और वो तबदीली ये होगी ते तालुक रखने वाले पढ़े लिखे नौजवानों के पतंग पर महड लगाएंगे तो इन्शालला ये तबदीली आएगी ये मेरा वादा है आपसे ये एक बहुत है इसी उमीद के साथ पाकिस्तान जिन्दाबाल ये थी सिनियर डिप्टी कन्मीनियर नस्रीन जरीलबा जी जो अपने खैलात का इजार कर रही थी हमारी तबाही के उन्हें खबर ही नहीं के रुख बदल नहीं अनीस का इम खानी भाई से कि वह आए और इजाने ख्याल पर्माए नहरा आए मुत्धा जो पैसला करके निकले है उस पर समझोता ना होगा सर कट जाए तो कट जाए इमा का साथा ना होगा ना होगा ना होगा ये एक फक्त तन्जीम नहीं एक लाजम है अलीशाँ आओजबिल्लह मिन श्यत्वान रजीम बिस्मिल्ला रख्मान ररहीम यहां पे मौझूद खालिद भाई मस्तवा भाई फारूब भाई नसिरिन भाजी अराकिन राप्ता कमेटी अलेक्टिक और प्रिट मीडिया के साफी अजरात केमरामेन और कराची की माएं बेहने बुझरोग नौजवान अस्सलाम आलेकुम आपको पता है ये जलसा जलसा नहीं है ये आज रिफ्रेंडम है आज आट फरवरी है हमने कहा था के बागे जिनों में हमें आट फरवरी का इंतजार नहीं है कराची अपनी मुबाइल की मुबाइल ओन करें शाबाश मुबाइल ओन करें शाबाश जन्डे गराते रहे साथ में मुबाइल ओन करें सारे साथ साब पजबा चाब आते हैं इसे मुबाइल ओन करें पीछे वाले भी पीछे वाले भी कोई रहे नी मुबाइल खाली पीछे वाले पीछे बाले भी पीछे बाले भी पीछे बाले भी अब तरह बजा शाबाल पुबाईल ओर करकर रखे तरह चला शाबाश लेकिन मंजिर तक जाएंगे हर हालत में हर सूरत में अबने मशब को पार भी ताजला के रखे तरह चला करके तरह चला ये एक फंकर्ट तंजीम नहीं एक आजम है अलीशाँ ये है MQS Pakistan MQS Pakistan हम है MQS Pakistan MQS Pakistan तुम हो MQS Pakistan MQS Pakistan आप लोग आप लोग किसको वोड देंगे किसको वोट देगे तो ला राओ चंडे जो दिल में हमने खानी है करें मीजुक ते जंडे लागा शाबार पसाद हमारे वो हाए जो सच्चा पाकिसानी है जो फैसला करके निकले है उस पर समझोता ना होगा इमा का साथा ना होगा जो पाकिसानी है जो सच्चा पाकिसानी है जो पैसला करके निकले है उस पर समझोता ना होगा सर कट जाए तो कट जाए इमा का साथा ना होगा ना होगा ये एक फकत तन्सीम नहीं एक आजम है आलीशान ये है MQS पाकिस्तान हम है MQS पाकिस्तान तुम हो MQS पाकिस्तान जब है MQS पाकिस्तान जबरदास तालियों में साथियों को रुकसत करें लगी जन्रे रहा तेरे शाबाज शाबाज जन्रे रहा तेरे शाबाज तरह चलाए MQS पाकिस्तान तुम हो MQS पाकिस्तान जब है MQS पाकिस्तान एक और मुझारा करके दिखाएं ये आठ परवरी ये रिफ्रेंडर में मुझारा करके बताएं आप साथ देंगे मेरा साथ देंगे मेरा तो गिंती गिंते खामोशी इकत्यार कीजिएगा सब खामोशी इकत्यार करें सब खामोशी इकत्यार करें सब खामोशी इकत्यार करें एक, दो, तिन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दास, ओकराची वाले जीद गए! शाबा अचन्ड़ने राए, शाबा रुक्षत करें साभियाद राग को, मिजूद चलाएं! हम हैं अचणितने प्रको फ्रको प्रको ठीकितने नो, आठ, आठ, च प्रको धने मग्रीकर को, मिजूद राग कyसाने अचन्ड़ने थे राग किस साभियाद राग के एक तो कि मेर में चलाएं! हाँ हैं मघने बाता हैं! नपनत की आग बुझानी है चाहत का दीप जलाना है जो दीवार ये दासुब की उसे मिलकर हमें गिराना है जो कर्स है हम पे मिठी का हम पर जुकाना है इस मल्क की खितमत करनी है हम अपना फर्ज निभाना है ना रुकेंगे हम ना जुकेंगे हम बस आगे वरते जाएंगे हर आंधी से, हर तूफा से, हर मुश्किल से तकड़ाएंगे चाहे रसे केसे भी हो लेकिन मंजिल तक जाएंगे हर हालत में, हर सूरत में लीदेरो, खुशो, आज रिफरेंडम हो गया आठ फर्वरीते हो गया कराची का मेंडेर किसके बास है वो पतंग के पास है, MQM पाकिस्तान के पास है आखरी बात, आपकी जाज़ा से करो करो आखरी बात पिपल्स पार्टी वालो किसको वह रहा हूँ, पिपल्स पार्टी वालो और जिस जिसमें खुआप देखा है कि कराची उसका है मैं उनको तम्मे का रहा हूँ, ना तुम उमसे चेन पाओगे ना चोरी करोगे, हम हार मास पे तुम से लड़ेंगे आठ परवरी, MQM पाकिस्तान का है पतंग का है, बहुत बहुत शुक्रिया पाकिस्तान जिंदा बाद, MQM जिंदा बाद अगर अगर इज़ार इस तबदात का माने बगावत है अगर बेज़ारी इबदात का माने बगावत है अगर मजलूम की फरियाद का मेरा मसलख बगावत है मेरा मजभ बगावत है, मेरा मश्रब बगावत है तो आएं इस तक्बाल करना एं उस शक्सियत श्रे बगावतों के दरखशा आलम को उठाए रखा जिगर की ताप पे शम्मा मुबी जलाए रखा झाल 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 खाथ तानल क्ञचства एक्रश पेस ताप प्रष खास खेखर एक rich खूच्झा है मुस्तुफा कमाल भाई और सीनियर डेपटी कन्वीनियर नसरीन जलील बाजी दीगर डेपटी कन्वीनियर अराकी ने राप्ता कमेटी और MQM के तमाम शुबो और कराची के मुखतलिफ टाउंस से तालुख रखने वाले तहरी की नजरियाती कारकुनों सातियों आज के इस पिंडाल में लाखों की तादाद में मौजूद मेरी बेनों मेरी बेटियों मेरे भाईों मेरे बेटों कराची मीडिया के दोस्तों मेरे ख्याल में बलके यकीनन ये MQM पाकिस्तान की रिवायत रही है के हम पांच दिन का मैच खेलने का काम ही नहीं करते या तो फिफ्टी फिफ्टी ओवर्स का वन डे मैच खेलते हैं मुखालिब को फारिख करते हैं या फिर ट्वेंटी ट्वेंटी खेल कर ये अंधिया देते हैं के सिंद में पंद्रा सालों की जो खुलामी और महताजी कराची और शेहरी सिंद बिल्हसूस और पूरे सिंद के अवाम ये आज का फखिद अलमिसाल तारीखी आज का यदिम श्शान जलसा आए आम ये बात साबित कर रहा है के इंशाललह पंद्रा साल का कफर टूटा है और सिंद में तब्तीली आ रही है सिंद में ये 2020 मैच आज कराची के अवाम वोटर्स एम क्यू एम के हामियों ने यहां खेल कर सिंद के वडेरों और चागिर्टारों को सिंद की सियासत से बत्तरीन और करब्तरीन हुकमरानी को खत्म करके ये अंदिया दे दिया के सिंद में इंशाललह ताला MQM पाकिस्तान हुकुमत बनाएगी इंशाललह ताला MQM पाकिस्तान हुकुमत बनाएगी क्यूंके मुल्की तरकी में भी सबसे बड़ी रुकावट ये पंद्रा साला बद्यांती का लूट खसूट का और जमीनों पे कब्से हमारे बच्चों की पाँच लाक नौके लिए जल्म और स्यातिक के नए रिकॉर्ड का नाइसाफियों का सेचला बहुत तवील है लेकिन मैं आपके तवस्त से कराची के अवाम वोटर्स मेरी बेहने बेटियां मेरे भाई मेरे बेटे आज का ये पिंडाल लाड़काना के मजलूमों को भी ये खबर दे रहा है नवाबचा जैकबबाद और कश्मोर के गरीबों मजलूमों को भी ये पेगाम दे रहा है कि तुम्हारी जान भी बहुत चल्थ इन करफ और बद्लियानत बत्रीन हुकुमरानी करने वाले हुकुमरानों से तुम्हारी भी जान चूटने वाली है इंशाल्ला मेरे जो साती मुझसे पहले आए उन्होंने सही कहा कि ये बिलकुल उसी तरह का रेफरेंडम है कि जब पाकिस्तान कायम हो रहा था तो 1944 में एक रेफरेंडम हुआ था ये 1944 की तरसका रेफरेंडम है और आज़ फर्वरी 1947 का वो 14 आगस्त होगा जब पानियान पाकिस्तान उनकी मौझूदा नसल और कराची सिंगे शेहरों में हैदराबाद सक्क्र में कराची में बसने वाले सारे मजलूम महाजिर सिंदी बलोच पंजाबी बख्तून सराई की हजारेवाल कश्मीरी गिलगिती बिलदी और मेरे बंगाली भाई ये सब मिलकर ये इनतजाम कर रहे हैं ये तैड कर रहे हैं कि इन्शालला ताला हम बही सिंदी बेटियों बेनों मेरे भाईयों और बेटों को भी ये पंदरा साला जो खुलामी का महताजी का कस्मा पुर्सी और बेबसी का दोर था इन्शालला आट परवरी को वो चौदा अगस्त होगा वो यूमे आजादी होगा कि जब करभ हुकुमरानों से खब्जा कीरों से दादा कीरों से जाएदात और तौलत के अमबार लगाने वालों से हमेशा हमेशा के लिए जान चूटेगी इन्शालला मैं आपको MQM पाकिस्तान की कामिया भी भर खालिद मबूल सिदी की भाई MQM के सरवरा को आपको सिन के तमाम मजलूमों को मुबारक बात देता हूँ कि आज आपने फैसला दे दिया और आज का दिन एक अख्द का निकाह का और शादी का दिन है आज हम सब मिलकर MQM पाकिस्तान को एक दुलहन की तरह कराची वापस ले आए है MQM कराची में सिन में शेहरी सिन में वापस आ गई आज ये अख्द था निकाह था शादी थी आठ फरवरी को इन्शालला ताला वलीमा काएंगे वलीमा होगा आठ फरवरी को इन्शालला वलीमा की त्यारी करें इन्शालला आठ फरवरी को अब देखें अरे इलेक्शन में लेवल प्लेइंग फील्ड की बात होती है अरे यहां तो हमारे जिन्दा रहने में रुकावटे हैं हमारी तालीम सहत जब MQM इसी तरह अपने पीक पर थी अपने उरूज पर थी तो आप इमांदारी से बताएं मैं आप से पूछता हूँ क्या बिजली की लोड शेडिंग इतनी थी क्या कभी बिजली की लोड शेडिंग दो हजार आट तक दो हजार तेरा तक क्या इस कदर बिजली की लोड शेडिंग थी क्या बिल आसमानों से बाते करते थे क्या कभी कैस की लोड लोड शेडिंग का सुना हमने कभी 2008-2013 तक कभी कैस की लोड शेडिंग का सुना आज पंजाब में अब भी गैस आ रही है और सुबों में अब भी गैस आ रही है अगर नहीं आ रही तो टैक्स देने वाले शेर कराची में नहीं आ रही है हैदरबाद और सक्कर में नहीं आ रही ये गैस की लोड शेडिंगे मेरी बेने मेरी माएं जो बवाची खाने में इंतजार करती है कि गैस कभ आईगी कब खाना पकेगा और बहार से भी कब तक रोटियां और खाना मंगाया जाएगा मैं आपको यकीन दिलाता हूँ ये आज का तारीखी जलसे आहाम और रेफरेंडम इंशालला गैस की कमी और लोड शेडिंग का भी MQM पाकिस्तान आठ परवरी के बाद इसका भी हल नकालेगी बिजली के बहरान को खतम करेंगे इंशालला ताला और पानी भी इंशालला हमारे घरों में आएगा जो काम किये MQM पाकिस्तान ने किये पानी का मसला भी कभी इसकदर संगीन मसला नहीं था और आज क्या हाल है कि पानी आने की बात करते हो दिल जलाने की बात करते हो पानी आने की बात करते हो दिल जलाने की बात करते हो हमने चार दिन से मुँ नहीं धोया तुम ना आने की बात करते हो ये सुरत हाल है पानी की कराची में आखरी पानी के टू दस करोड गैलन यौमिया इजाफी पानी जब मैं मेर था MQM की तरफ से जब मैं वजीर बल्दियाद था तब आया और उसके बाद 10 करोड गैलन इजाफी यौमिया पानी मुस्तिफा कमाल भाई जब मेर थे उनके जमाने में आया अगर ये मेर्शिप का सिलसला 2008 में ना रुकता तो कराची में हमें बसों की जरुवत नहीं थी यहां ट्रेनों का एक बहुत अच्छा नेटवर्क बिछावा होता देर आए दुरुस्ताए आठ फरवरी इस बात का भी पैगाम है कि बहुत चल इस शेहर में सर्कूलर ट्रेन चलेगी बहुत चल हमारे बच्चों को हमारे तंखादार तबके को भी कराची में ट्रांसपोर्ट की अच्छी सहूलत दस्तियाब होगी मुझसर आईगी आज एक साल हो गया MQM की रियूनिफिकेशन को MQM के तमाम बिक्रेवे साथी 11 जनवरी दोहजार तेईस एकहटा हुए और ये एक साल में तंजीवे नौ हुई मर्दम शुमारी में पिछे तरलाथ इजाफा हुआ कराची सिंद का 33 पीसद से 37 पीसद हो गया एक कौमी असेमली की सीट और तीन सुबाई असेमली की सीटों में कराची में इजाफा हुआ और कहीं पर नहीं हुआ ये एम कीम ने बगएर हुकुमत में बगएर इख्यार के ये सब काम करके दिखाए हैं इसी तरह पांच लाग नौक्रियां हमारी खा गए ये वड़ेरे जागिरदार जो पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में सबसे बड़ी रुकावट ये पंदरा साल का बद्यांती का बदुनुमान करबतरीन और बद्तरीन हुकुमरानी का दौर था अब इस दौर का खात्मा होने वाला है पांच लाग नौक्रियां वापस लेंगे आज पहला अंदिया तो मैं ये दे दूँ के हवाएं जो चल रही हैं वो कह रही हैं कि इस रेफरेंडम में जितने लोग शामिल हुए हैं इतनी नौक्रियां इंशालला कराची के बेटे और पेट्रियों की हुई ये नौक्रियां आपको मिली जितने लोग यहां बैठे वे हैं ये नौक्रिया हमारी हुई विजली और गैस का बहरान खदम करेंगे इनके बिलों को लगाम देंगे इन्शालला ताला और आखरी बात कि आप ये देखें कि जो हमारे तालीम का इस्तेसाल होता है मैरिट का गतल होता है कोटा सिस्टम की वज़ा से और अब उसके बाद ये जो मैट्रिक और इंटर्मीजियट बोर्ड ने खिलवार किया दो लाग बच्चों को मैट्रिक और नाइंट में फेल किया और एक लाग हमारे बच्चों को इंटर्मीजियट के एक्जाम में फेल किया एक लाग अब बताईए क्या उसके लिए कोई मुझाहरा नहीं होना चाहिए क्या हमें बोर्ड आफिस नहीं चलना चाहिए किया हमें बौर्ड आफिस नहीं चलना चाहिए मुझे उमीद है खालिट भाई इलेक्षन है होता रहेगा लेकिन अपने तीन लाक बच्चों के मिस्ताखिबल को बचाने के लिए हमें बौर्ड आफिस पर मजाहिरा करना होगा हमें बोड राफिस पर जाना होगा हमारे लाइक नहीं है बच्चे मुम्बक्ती में लाल टैन में पढ़ रहे हैं पिछले साल नवे पीस अद रिजल्ट हमारा इस साल पचास से भी कम ये कैसे हो सकता है ये मसाइल है हमें इन पर तवज्जो देनी है हमें ये मुझारा करना होगा और सारी बातों की आखरी बात के एमकेम पाकिस्तान ने जहां मर्दूं चुमारी में लापता अबादी को बाजियाब कराया एक गौमी और तीन सुभाई इसमली की सीटों का इसाफा कराया हलका बंदियों को बेटर किया अरे जिन्होंने हमसे कराची चीना सतर सीटे यूसी की कम की पाथ पीसद के वोट पर अपना मेर जबर्दस्ती लाकर बिठा दिया इन्शालला बेटा ये रैफरेंडम ये वोटर ये आवाम कराची के इन्शालला ताला जो तुमने हमसे चीना है सूद के साथ वापस लेंगे इन्शालला अपना मेर कराची में लाएंगे इन्शालला बगहर हुकुमत के अख्यारात के वसाइल के अगर M.T.M. पाकिस्तान एक अवामी गवर्नर दे सकती है एक अवामी गवर्नर जिसने गवर्नर हाउस के दर्वाजे खोले और एक मुतहर्रिक गवर्नर दे सकती है रमजान के इस्तार फलाही काम तीन लाख राशन और उसके साथ साथ पांच लाथ बच्चों के इंपिहान लेकर एक आईटी यूनिवर्स्टी काइम की पचार पचास हजार बच्चों को वैब फ्री मेटावर्स और आर्टिविशल इंटेलिजन्स की आला तालीम वहाँ दी जा रही है उसकी मार्की तयार है छे सो कम्प्यूटर की लैब तयार है वहाँ पार्क है वहाँ केलने की जगाह है वहाँ कैफेटेरिया है और एक कलोड की वीडियो स्क्रीन भी बनाई गई है जब बगहर हकूमत अख्तियानात और वसाइल के एक कवरनर एमक्यम कामरान भाई जैसा दे सकती है तो फिर और कवरनर हाउस के दरवाजे आम लोगों पर खुल सकते हैं तो इंचालला इस मरतबा एक वजीर आला भी ऐसा ही एमक्यम देगी जो वजीर आला हाउस का क्राम के लिए खोलेगा इंशालला हुआ है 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 बच्चों दीवान भाई का खैर मगदम करता हूं और कमाम बंगाली ब्रादरी शामिल हुए मैं मतालवा करता हूं कि बंगाली भाईयों मेहनों को पाकिस्तानी शेरियत फिल फॉर दी जाए शिनाखती काट जाई किया जाए उनके बिट्चों के लिए भी वो नके बच्छों के लिए भी वह सहोलते दीजाए बाकिए इसकूल में और तौली मी ओदारों में है मैं मतालवा कर्क्राण। उन्हें पाकिस्तानी पास्पोर्ट चारी किया जाए है Greek बल्किस्तान गिल्गिति आबादी भी खि में है वहां मुझारा हो रहा है एक माइने से वहां नहीं नहीं टैक्स लगाए जा रहे हैं गंदुम मेंगे रामो बेची जा रही है मैं मतालबा करता हूँ वहां के मसाइल भी हल किया जाएं और वजीराला के टेकर मैट्रिक और इंटर बीजेट बोर्ड में जिस तरह हमारे बच्चों के मस्तविल कराची के मस्तविल और पाकिस्तान के मस्तविल का कदर मैरिट का कदर हुआ है एक कमिशन बना कर इसकी आला सदा पर तैकिकाद की जाए और री असेस्मेंट होना चाहिए बच्चों के पच्चों का आखिर में जो मेरे मिसिंग परसन है या किसी के भ पता साती है हमारे जो गम्चिदा साती हैं अब उन्हें बाजियाब होना चाहिए election से पहले होना चाहिए ताके ये level field level playing field वाली बात तेहो तालीम में भी level playing रोजगार में भी level playing field जहां अग तलबी हुई है उसका इसाला होना चाहिए जहां अग तलबी हुई है आखरी बात मैं एक अरसे से ये शेर पढ़ता चला आया हूँ मुझे नहीं मालूम था मेरे शेर की तश्री आज मेरे सामने बैठी हुई है मुझे नहीं मालूम था कि हमारे खाब की ताबीर आज 21 जन्वरी को रेफरेंडम के सूरत में यहां बैठी हुई है मैं आपसे इजास्त लूँगा और यही कहूंगा कि कुछ देर की खामोची है फिर शूर आएगा कुछ देर की खामोची है फिर शूर आएगा अरे तुमारा सिर्फ वक्त आया है कराची वालों का दोर आएगा पाकिस्तान जिन्दाबार और अब इस्तक्बाल करना है कि जिसने बाबा भिट और शम्स पीर जैसे जजीरों पर समंदर चीर कर पानी पहुचा दिया कौन है वो कि जिसने तीन सो अरब कराची पर लगा दिया था कौन है वो कि जिसने हर तरफ सडकों के जाल बिचा दिये थे कौन है वो चीफ जेस्टिस लहूर में बैट कर कहें कि अगर काम देखना है तो कराची जाकर देखो अरे कौन है वो खिजा की रुद में कुलाब चेहरा बनाए रखा कमाल है वो हवा की जद पे दिया जलाया चलाए रखा कमाल है वो शेहर से एहदो वफा नभा कर हटा के काठे उटा के पत्तर जो आख परस्तों कादिल कराची सजाए रखा कमाल है वो इस्तवाल कीजिए senior deputy convenier Sayyad Mustafa Kamal Al-Fatihah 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 अजा एदो कोलि सल लुलाहलावि भी वह अलयवससेलम कराची वालो कराची वालो कराची वालो यार I love you I I love you trust me I love you खुदा की कसब हमने हमने अपनी बीवी को भी इतने प्यार से लव यू नी का कराची वालो I love you यहां से कह रहा हूं यहां से यहां से कह रहा हूं यह तुमने 22 अरब रुपे पीपल स्पार्टी के इंवेस्मेंट को आज टपन कर दिया सारे आरोज सिन से लाके जो लगाएं सुन लो यह मजबा तुमारे घर में खुद जाएगा अगर एरेक्शन में एक वोट एक वोट एक वोट भी एक वोट भी एक वोट भी आगे पीशे किया यह कराची ने आज 21 जन्वरी को बता दिया है आठ फरवरी को इंसान के बच्चे बनके आरोडी आरोब रहे ना वरना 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 हाँ हाँ कि इन्होंने समझ लिया था कि कि कराची वाले कि पलट कर जपटना भूल गए हैं हमने तुम्हें मोका दिया इंसान के बच्चे बन जाओ नई बने आज कराची ने फैसला सुना दिया है तुमारी जमान ते जब करेंगे आठ परवरी को इंशालला ताला और सुराब और सिब लालू केत में नई सुराब गोड़ में भी करेंगे लादी में भी करेंगे केवाद में भी करेंगे बल्दिया और कोरंगी औरंगी में भी करेंगे इंशालला ताला अब जरा जंडे ले पेटो, जंडे ले पेटो, जंडे ले पेटो, सारे जंडे ले पेटो, एक भी जंडे उपर ना रहे, नीचे तक मुझे बात करनी है, सब जंडे नीचे कर लो, सब, जब खालित भाया हैं तो जंडे निकालना, जंडे नीचे कर लो, सब जंडे नीचे कर कराची वालों तुम्हारे तवस्त से बिलावल बुटो जरदारी साहब को आवाज लगा के कहता हूँ आज अपनी कराची की तंजीम को आज फारिक करो उनको मुरा बनाओ आज उन्होंने अर्बो रुपे तुम से लेकर बिलावल बुटो साहब कभी सोचो आप वजीर आजम बनने का खुब देख रहे हो एमक्यम के बिखेर बन सकते हो तुम्हारे बड़े कभी सेम्क्यम के बिखेर वजीर आजम बन सके हैं जो आप बनाओगे वजीर आजम एमक्यम के बिखेर कभी बन सके तुम्हारे फैले वाले जो आप बनोगे नहीं बन सकते देखो आज तुम्हारी पॉलिस्यों ने आज तुम्हारे तास्व ने पीपल्स पार्टी वालो आज तुम्हारे तास्व ने हमें दिवार से लगा कर हम जाकर पंजाब की पार्टी बेस पार्टी पीमेलेंज से जाकर बात कर रहे हैं पीमेलेंज से जाकर मजाकरात कर रहे हैं जरा बिलावल बुटो जरदारी साहब आप पूरे पाकिस्तान भर में जल्से जलूस करके अपने लिए सीटे जमा कर रहे हो वजीर आजम बनने के लिए कराची में बीस सीटें एम आज ये सोचो ये सोचो कि अगर तुम इनसाफ करते अगर तुम तास्व नहीं करते और ये तुम्हारे दो दो टके के लोग जो तुमने नीचे कराची को किसी को सेंट्रल फटा करने के लिए छोड़ा हुआ है किसी डॉक्टर को किसी को किसी और किसी और को कहीं और छोड़ा वाइस्ट फटा करने के लिए आज सेंटल वारे डॉक्टर को मजवाला इंजेशन लगा कि उसको उसको बंद करो उसको बैसो वाला इंजेक्शन उसी है के स्पिताल का लगाओ कल से इसने दिमाँ खराब कर रखा हमारे लोगों की अफ़ायार काट रहा है नौत जाएंगे नौत नाजमाबाच जाएंगे हमारे चल्से खत्व होने से पहले एफ़ायार काटो हमारी भी हमारे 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 साथियों पे हमला किया और हमारी एफ़ायार काट रहें तुमारी पुलेस तुमारे आरोस को आज कराची ने नेस्तों नाबूत कर दिया आज एलेक्शन एलेक्शन आठ परवरी को नहीं था एलेक्शन का दिन आज है आज है बोलो एम क्यों जीती या नहीं जीती जीत गई जीत गई है देखे दुनिया दुनिया देखे दुनिया देखे ये कराजिये हद देने का अभी तक बसे पहुच नहीं पाई हैं अभी तक काफले रास्ते में फसे हुए हैं यहां से लेकर यहां से लेकर गुरू मंदत तक लोग हैं लाकों लोग हैं नहीं जिना जा सकता इस पिंडाल क मजमे को नहीं किन सकते पार की रोड के मजमे को नहीं किन सकते नुमाई शोरंगी के मजमे को नहीं किन सकते और और गुरु मंदर के मजमे को नहीं किन सकते कराची आज उसने निकल कर इतनी बड़ी ताधाद में मेरी माओं ने मेरी बैनों ने मेरे बच्चों ने मेरे बुज एमक्यम के हक में इस पिंडाल में पहुँच कर फैसला दे दिया है इन्शाला ताला पंद्रा सालों के जुम का हिसाब लेंगे आप बिलावल बुटो साहब वजीर आजम बनने के लिए घूम रहे हो तुम्हारी वजारत ताला भी जाएगी इन्शाला ताला इस दफ़ा तुम्हारी सिंद्ध की हुकुमत भी फारिख करेंगे तुम्हारी सिंद्ध की हुकुमत भी फारिख करेंगे बिलावल बुटो तकरीर करते हैं कहते हैं कि मेरे घर में भी पानी टेंकर से आता है शरमानी चाहिए पंद्रा साल आपका वजीर आला रहा है जरा उस वजीर आ आला से पूछो कि ये पानी मेरे नलके में आने के बजाए बिलावल हाउस के नलके में आने के बजाए ये टेंकर से कहां से आ जाता है इसका मतलब है पानी कहीं पर मौजूद है कराची का पानी मौजूद है को उसको चोरी करके नलकों से निकाल कर टेंकर में डाल कर पैसों स बेच रहा है तो आपका फर्द नहीं बनता था कि अपने वजीर अला से बोले के आई वजीर अला सेंड जब पानी टेंकर में बिलावल हाउस आ सकता है तो पानी नलके में बिलावल हाउस क्यों नहीं आ रहा कैसे पूछोगे क्योंके सारा सिस्टम चला रहे हो और नोट नी से लीचे से उपर तक सब को मिलता है तो पानी चोरी करके एए मेरे पखतूनों, बंगालियों, एए सिंदियों, बलोचों ये जब पीपल्स पार्टी वाले हमारे नाल लाइनों से पानी चोरी करते हैं तो ये सिर्फ माज़रों का पानी चोरी नहीं करते, वो ये नहीं देखते कि इसमें पखतून का पानी चोर दे, इसमें सिंदियों का पानी चोर दे, नहीं वो सब का पानी चोरी करके, वो सब का पानी चोरी करके बेशते हैं सारे गरीबों के, ये किसी के नहीं है ना ये सिंधियों के हैं, ना ये बलोचों के हैं, ना ये पखतुनों के हैं, ये ना ये बंगालियों के हैं, ना ये सराइकियों के हैं, और ये महाजरों के तो है ही नहीं, महाजरों के तो है ही नहीं, इन्होंने एक ही आसरा लगा रखा था कराची में, कि लंदन से कोई boycott करेगा तो कराची वाले vote नहीं देंगे M.K. पाकिस्तान को और people's party वाले जीच जाएंगे एक ही आसरा है ये 15 सालों की हुकमरानी के बाद ये नहीं बता पारे कि हमारे काम क्या है ये 15 सालों की हुकमरानी के बाद इनको ये आसरा है कि लंदन से कोई boycott की आवाज लगाएगा तो कराची का महाजर vote नहीं डालेगा तो people's party जीच जाएगी दो अरब में पतंग बेज दी है दो अरब में दो इतलात है कि दो अरब लेके ये डॉक्टर रासिम से जरदारी सहाब के अकाउंट से दो अरब रुपे लेके इतलात है इत्याद मुबयना तोर पर इतलात है कि दो अरब लेकर पतंग बेज दी है कि मैं आवाज लगाऊंगा कि बॉइकोट तो लोग नहीं निकलेंगे people's party को फाइदा हो जाएगा people's party को ये पतंग दो अरब रुपे में बेज दी है एक कराची वालो एक मजमे वालो बताओ वोग पतंग का है या नहीं है बताओ किसका वोग है कराची में किसका वोग किस पे मोर लगाऊगे बताओ आवाब मियारी किस कितना मोर लगाऊगे किसके मोर लगाऊगे किसके मोर लगाऊगे पताओ पे इन्शालला ताला इन्शालला ताला और वजिर आजम के उमीदवार बिलावल गुटो जरदारी सहाब आप पंद्रा सालों की सिंद में हुकम रानी के बाद बाईस हजार अरब रुपए खर्च करने के बाद लहौर में खड़े होकर नहीं कह सकते ए लहौर वालो हमें वोट दे दो पीपस पार्टी को नहीं बहुत सकते मजमा जलसा छोड़के बाग जाएगा आग लगा देगा जलसे को कर पीना पड़ेगा कच्रा उठेगा नहीं सिस्टम चलेगा सिस्टम अपनी जलसे के लिए करोड़ों रुपए देने पड़ेंगे कोई च्छद बेगर रिश्वत के नहीं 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 डाली जा सकती सारे ऐसे चोड़ लहौर में फिर पैसे दे कर लगेंगे इसलिए पाकिस्तान में जाकर के लोके के पाकिस्तान वालो लहौर वालो कोईटा वालो कराची वालो हम पिशावर वालो हमें वोड़ दो हम लहौर को पिशावर को कराची जैसा बना देंगे नहीं कह सकते क्योंकि तुमारे दौर में आज मेरे शहर में गटर में गिर कर बच्चे गर मर हैं दुन्या चांट पर जा रही है और तुम गड़र का ढखकर नहीं लगा सके 15 सालों में अरे हम है हम एक हम कह सकती है पूरे पाकिस्तान में जाकर ऐस इंड है पाकिस्तान वालो अ हम पूरे पाकिस्तान को ऐसा बना देंगे जैसा 2005 से 2010 तक हमने कराची को बना के दिखाया था हम कह सकते हैं दुनिया के बारा तेजी से तरकी करने वाले शेरों में हमने उसको शामिल करके दिखाया था हम कह सकते हैं आप नहीं कह सकते हम यह मुसविदा बनाया है हम तुम्हारी हुकमरानी तुम्हारी हुकमरानी तुम्हारे एम क्यूम की हिमायत चाहिए उसको इस मुस्वधे की ताइद करनी पड़ेगी आज की एम क्यूम दस नुकाती बीस नुकाती पड़ेज़ की अफसी एवोर्ड जिस तरह जहां से मिल ला है सूबे के डिस्टिक को वहीं से पैसे दो और जब तक लोकल गौर्मेंट का क्यूम क्यूम है अब मुंसे पानी मत मांगो पानी का अख्तियार मांगो उसे दो है वुजरायाला हाउस से अख्तियारात और वसाइल निकाल कर एम क्यूम इन्शालला ताला पूरे पाकिस्तान लेकर जाना चाहती है लेकर जाएंगे इस शहर में बहुत तज्यूर्वे हो गए पंड़ जाता नहीं है चार सालों से पीटी आई के हुक्मरानी रही तके बराबर का काम यहां आख्री दफ़ा यह शहर एम क्यूम के हाँ जाला ताला सारे तजर्वास से गुजर कर यह शहर दुबारा वक्त आ गया है कि एम क्यूम बालों के हादों से बनेगा इन नमाइंदों को जिनको आपने अभी देखा है इनको इंशालला ताला आठ फर्वरी को वोट दे कर काम्याब बनाएंगे बुलो बनाओगे कराचीवर बुलो बुलो आठ फर्वरी को एम क्यूम को वोट दोगे इंशालला पतंग पे मोर लगाओगे तो बस पूरे जहां जहां वाज जारी है मेरी जो इस पिंडाल से बाहर है जो इस पिंडाल में है ऐ सातियो मेरी माहो बेनो बुज़रगो बंदरा दिन रहे गहे हैं बन बनाकर सो मद जाना दरिया आकिर दरिया है इनके पास बहूत पैसे हैं सब कारकून بن जाओ पन्दरा दिनों के लिए और अपने अपने घरों में यूनित आफिस खोल लो अपने अपने घरों में यूनित आफिस खोल लो सब सब कारकुन बन जाओ अपने अपने घरों में यूनित आफिस खोल लो मेरी माएं भी बेहने भी वोटर लिस्टे मंगाएं अपने खांदान के वोड जमा करें अपने प्रणोसियों के वोड जमा करें अपनी गलियों के वोड जमा करें MQM के कारकुन के इंतजार मत करो सब MQM के कारकुन बन जाओ सब पंदरा दिनों के लिए सिर्फ पंदरा दिनों के लिए एमक्यम के कारकुन बन जाओ और हमेशा हमेशा के लिए इस कौम को इस शेर को आजाद करा दो यह आजादी सिर्फ कराची वालों की नहीं है यह आजादी लाड़का में भी है यह आजादी पंजाब वालों की भी है यह आजादी बलोचस्तान सारे मजलुमों को MQM का जंडा पकड़कर कराची लीड करेगा इंशालला ताला इस दफ़ाद पाटक से लेकर इंशालला ताला मलीर मलीर के गोठों तक MQM ये MQM होगी इंशालला ताला बुलो तैयार हो कराची कराची I love you अब मेरी जिम्मेदारी ये है कि मैं इस जल्सगाह में आज के आखरी मुकर्र को दावद दूँ मगर उससे पहले इस जल्सगाह के महाल को गर्माने के लिए आप मेरी आवास से आवास मिलाकर तीन नरे लगाये नरे मुटेदा नरे मुटेदा नरे बॉचे अब आपकी बर्मूर तालियों में कन्वीनर मुटेदा कामी मुव्मेंट पाकिस्तान दूच्टर चालिद मग्मूल शुतिखिवाई नफरत की आद बुझानी है चालियों मुटेदा जगावतों के दरक्षा अलम उठाए हुए जिगर की ताक में शम में मुभी जलाए हुए हमारी राह में जो भी आए दिल को मार के आए शबेदराज घमे बेकरा गुजार के आए गले से तौके जमाओं और मका उतार के आए और बड़ों बड़ों को बबांगे दाल पुकार के आए के बहुत चाहत तलब है राहे वफा अपनी के इंतिहाए जनू से है इप्तिदा अपनी वाजब लेतराम बुजर को मेरी माँ बेहनों बेटियों दोस्तों भाईयों अजीज तेरी की सातियों असलाम आले को एल्यान कराची तुमें सलाम कराची असलाम आले कुम कराची के तुमने कौम की इज़द रख ली तुमने कौम की इज़द रख ली आज वादा था MQM के कारकुनों का क्याट फर्वरी को नहीं 21 जन्वरी को फैसला आएगा आज फैसले पे मौर लग गई है कराची असलाम आले कुम आप पर सलामती हो अल्ला की आप पर सलामती हो सलामत रहे ताक क्यामत रहे कराची की सलामती का मतलब कराची की सलामती का मकसद पाकिस्तान की सलामती है कराची की सलामती पाकिस्तान की सलामती की जमानत है पाकिस्तान की खुशाली कराची की खुशाली की बदौलत है कराची और पाकिस्तान लाजम और मल्जूम है लहाज़ा जो पाकिस्तान से महबत करता है उस पर वाजब है कि कराची से भी महबत करे जो पाकिस्तान का खैर खाह है वो कराची का भी गमखार होगा और हम भी कराची से इसलिए महबत करते है कि हम पाकिस्तान से महबत करते है हम कराची की परवा इसलिए करते हैं कि हम पाकिस्तान की परवा करें तहरे मुस्ताइद और तुमारे उकुष और हम आज अपने वादे को रहा हैं कि हम पाकिस्तान के हवाले करेंगे कराची हम आ गए है तो जजब और नहीं जाते है जब भाके में वक्त बिगड़ जाते है अब उनके बिगड़ने का वक्त भी खतम हो गया है आज कराची नहीं काइम कर दी है वक्त आ गया है सब्बंदी का नए मारे के का मोर्चे तामीर करने का एक नई जंग करने का एक सब्बंदी करने का जिसके एक तरफ एक तरफ 75 साल से पाकिस्तान पे काबिस घासिब जाले मुकमरान है दूसी तरफ पाकिस्तान की अवाम है मैं मुबारख बाद देता हूँ कराची की अवाम को पूरे पाकिस्तान में बसने वाले हक परस्तों को के आज के जलसे ने पाकिस्तान के अंदर अवाम की हुकुमरानी के एक ने और तादा खाप को ताबीर दी है इन्शाला ताला अब हम देख पा रहे हैं वो मनजर नामा हमने एक नई सब्बंडी एक तरफ जालिम है दूसरी तरफ मजलूम है एक तरफ हाकिम है दूसरी तरफ महकुम है एक तरफ बाईस सो तेश्स सो खांदान है दूसी तरफ बाईस तेश्स करोड अवाम है एक तरफ मरात याफ्ता तफगा है दूसी तरफ जल्म सितम तफगा है और इन्शाला ताला इस जंग में पाकिस्तान की अवाम की जीत होगी हमराब अब मन्जिल देख पा रहे हैं सुनो सुनो आवाज दे रही है मन्जिले राहे पुकार रही है चलो कि मन्जिल बुला रही है सुनो कि राहे पुकारती है गुजर गया ती रगी को मौसम फसील शब भी बिकर गई है जो रात चाही थी रास्तों पर वो अपनी मौत आप मर गई है सदा ये यजदा की आ रही है चलो के मन्जिल बुला रही है आज के इस जल्से का इसप्ताम हुआ जाता है पार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टार्टा बड़ा आवाम गो एंगे पाकितान का एका जाज़ों इसलों अप्री हो इसे हलाए प्री जारे जाज़ों नो कि टाज़िश के चखकर इंशालगा हम ठीक तर देंके यासा इंशालगा झाल भुझ झाल जो और आप मстली उड़ झाल उमीके आड़ स्य बातमिघ समदा़ मिली झाल जो भो कोो ऐफ रडरीया मि MARY 무슨 जाख की एंट झाल बातमिक शोन типа कुछ के लिववफ कर दोन के शोने झाल, झाल आजे वन्हों किरें आजे आजे वाएं dehका दिना आजु अन्हों कि अजय को एका वेजिए जाजरूर्थ आज़ वाइए झाल झाल पार किस्टानाब को मिना कर जाना एखना है यह दनको नसमय सब बंगल दो उसे बार समझ उताना होगा पार समझ उताना होगा कर दो कर दो करनी है